आज हम Java में टोकन्स किसे कहते हैं ये देखेंगे। टोकन का जो व्यवहार में हम उपयोग करते हैं, जैसे आप किसी ऑफिस में जाते हो या किसी बैंक में, तो जहाँ पे काफ़ी भीड़ होती है तो लोगों को उनकी नंबर, उनका जो नंबर है क्यू का, वो समझने के लिए एक टोकन दिया जाता है। वो हो सकता है बिल्ला हो, कॉपर का बिल्ला, या फिर चिट्ठी हो, तो उसको भी हम टोकन कहते हैं। तो टोकन किसी रसीद को कहा जाता है, या जैसे कोई गिफ्ट हैम्पर है या गिफ्ट वाउचर है, उसको भी टोकन कहते हैं। लेकिन Java में जो टोकन का अर्थ है वो अलग है। टोकन जो है वो सबसे छोटे यूनिट को टोकन कहते हैं। जैसे हमने पिछले वीडियो में Java का कैरेक्टर सेट देखा, तो कैरेक्टर सेट में जो अल्फ़ा न्यूमरिक कैरेक्टर्स थे, अल्फ़ाबेट्स थे, न्यूमरल्स थे, और उसके बाद में जो मैथमेटिकल सिंबल्स हैं, कीबोर्ड के ऊपर जो अलग-अलग स्पेशल कैरेक्टर्स हैं, इन्हीं सभी चीज़ों को टोकन कहते हैं। तो कैरेक्टर सेट में और टोकन में क्या फ़र्क है? कैरेक्टर सेट जो है वो हमारी कैटेगरी है, यानी हम अपने लिए समझने के लिए उनको कैरेक्टर सेट में आ, कहते हैं कि ये अल्फ़ाबेट्स हैं या ये डिजिट्स हैं या न्यूमरल्स हैं या ये <clears throat> अलग-अलग तरह के स्पेशल सिंबल्स हैं। लेकिन जैसे हम कोई Java का प्रोग्राम लिखते हैं, लिखने के बाद में वो प्रोग्राम कंपाइल होता है, कंपाइलर एक सॉफ्टवेयर होता है, तो Java का प्रोग्राम जब कंपाइलर पढ़ता है, कंपाइलर में जाता है, तो उस समय उसको प्रोसेस करने के लिए उसको अलग-अलग यूनिट्स में डिवाइड किया जाता है। तो वो प्रोग्राम का जो कंपाइलर के लिए किया गया डिवीज़न है उसको कहा जाता है टोकन। तो इसका हम डेफिनेशन देखें यहाँ पे, token is the smallest unit of code which the Java compiler can identify and process. तो एक उदाहरण देखें हम, a is equal to b plus c। यहाँ पर a जो है यह है वेरिएबल या आइडेंटिफायर, a, b और c ये तीनों हैं वेरिएबल्स या आइडेंटिफायर्स, जबकि इक्वल्स जो है वो असाइनमेंट ऑपरेटर है, प्लस जो है वो एडिशनल ऑपरेटर है, और जो सेमीकोलन है वो पंक्चुएटर है। तो टोकन जो है ये कंपाइलर के लिए किया गया क्लासिफिकेशन है। तो इसको टोकन का जो डेफिनेशन है उसके अंदर कुछ उसको स्मॉलेस्ट यूनिट कहते हैं, प्रोग्राम का स्मॉलेस्ट यूनिट, जो कोड है, कोड का जो हम सबसे छोटा यूनिट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे ए एक यूनिट हुआ, इक्वल्स टू एक यूनिट है, बी एक यूनिट है, प्लस एक यूनिट है, सी एक यूनिट है, किसके लिए? कंपाइलर के लिए है यूनिट। तो ये जो अलग-अलग डिवीजन है तो इसको कहते हैं कि सिंगल एलिमेंट। अगर हम इनको एलिमेंट कहें कि ये सारे चीज़ें जो हैं ये हमारे कोड के एलिमेंट्स हैं, तो हम इसको सिंगल एलिमेंट को टोकन कह सकते हैं, या फिर कह सकते हैं कि smallest meaningful unit. Meaningful unit किसके लिए? कंपाइलर के लिए। कंपाइलर उसे पहचान सकता है, तो इसी को टोकन कहते हैं। तो टोकन में जो सभी हमारे Java के कैरेक्टर सेट की जितनी चीज़ें हैं वो सब सभी चीज़ें उसके अंदर सम्मिलित हैं। जैसे लिटरल्स है, लिटरल्स यानी कॉन्स्टेंट्स, आइडेंटिफायर्स यानी वेरिएबल्स, उसके बाद में असाइनमेंट्स, पंक्चुएटर्स, सेपरेटर्स और कीवर्ड्स। अब हम इनको विस्तार से देखेंगे। अब हम Java में लिटरल्स या कॉन्स्टेंट्स क्या होता है ये देखेंगे। Java में कॉन्स्टेंट्स का जो क्लासिफिकेशन है टोकन एज ए टोकन इस प्रकार किया गया है। Integer literals, real literals, character literals, string literals, Boolean literals और नल लिटरल्स। तो इंटीजर लिटरल्स में क्या है, पूरे नंबर्स होते हैं विदाउट डेसिमल पॉइंट्स, जैसे वन है, नाइन है, ट्वेंटी टू है या माइनस थर्टी फाइव है। प्लस और माइनस दोनों नंबर जो है वो इंटीजर लिटरल्स में आते हैं। उसके बाद में रियल लिटरल्स, रियल लिटरल्स में जो डेसिमल पॉइंट के साथ में जो नंबर्स हैं वो हम रियल लिटरल्स में उनका समावेश करते हैं। जैसे 22.5 माइनस थर्टी सिक्स पॉइंट टू, प्लस और माइनस दोनों तरह की संख्याएं हम रियल लिटरल्स में इसको मानते हैं। उसके बाद में कैरेक्टर लिटरल्स, अगर आपको सिंगल कैरेक्टर लिखना हो कैरेक्टर लिटरल में तो हम सिंगल कोट के अंदर सिंगल कैरेक्टर लिख सकते हैं, single quote A, single quote B, single quote में 22 जैसे नंबर्स को भी हम कैरेक्टर लिटरल की तरह लिख सकते हैं। और उसके बाद में जितने भी स्पेशल सिंबल्स हैं उनको भी हम एज कैरेक्टर लिटरल लिख सकते हैं अगर हम इसको सिंगल कोट के अंदर लिखें। उसके बाद में है स्ट्रिंग लिटरल्स। तो स्ट्रिंग लिटरल्स में हम कैरेक्टर की स्ट्रिंग जैसे शब्द लिख सकते हैं, ये हम डबल कोट में लिखते हैं। डबल कोट के भीतर जैसे BlueJ लिखा मैंने, या डबल कोट के अंदर ईयर 2020 लिखा, ये हुआ स्ट्रिंग लिटरल्स। उसके बाद में बुलियन लिटरल्स, बुलियन लिटरल्स ये दो हैं, सिर्फ दो ही हैं, ट्रू और फॉल्स। इनको विदाउट कोट लिखा जाता है, इनके ऊपर कोई किसी भी तरह का कोट नहीं होता। और एक है नल लिटरल, इसको सिंगल कोट के अंदर बैक स्लैश जीरो, ये ओ नहीं है जीरो है, बैक स्लैश जीरो अगर हमने सिंगल कोट के अंदर लिखा तो ये बन जाता है स्ट्रिंग टर्मिनेटर। तो ये हुए Java के कॉन्स्टेंट्स या लिटरल्स टोकन्स के अंदर। अगले वीडियो में हम वेरिएबल्स के बारे में जानकारी लेंगे।